Hello friends, NX के प्रधम पार्ट टूटरियोल में आपका स्वागत है आईए, बात करते हैं इस अबजेक्ट को बनाने की सबसे पाहले हम इसके ड्राइंग को देखेंगे ये इसके ड्राइंग है और ये अबजेक्ट है, फाइनल अबजेक्ट है ये ड्राइंग है, तो according to dimension, हम इस ड्राइंग को create करेंगे इसमें हम revolve tool लगाएंगे, तो चलते हैं, बनाते हैं, ये 20 है तो revolve में हमेशा आधा स्केज बना जाता है, सेंटर लाइन के इस तरह फाला बनाएंगे और ये पूरा revolve करके देगा, तो चलते हैं, बनाने कोशिज करते हैं, सबसे पहले, यहाँ से यहाँ तक की distance को देखते हैं, ये distance 300 है तो annex में चलें, सबसे पहले की खुले विज़ विंडो को close करना होगा close किये, और यहाँ से new, यहाँ हम unit millimeter ले ले लेंगे, mm में रहेगा, और यह part number first है, first डाल दिए आप यहाँ से हम sketch पे जाकर के plane select करेंगे, which plane you want to choose और फिर हम इसको normal view पे लाने के लिए, view में जाकर के, orient view to sketch पे क्लिक करेंगे अब हम क्या करते हैं, यहाँ से center से और इधर तक हम 300 mm का हम एक line खीच लेते हैं और इस line को convert कर देते हैं center line में, ठीक है अब हम बात करते हैं, इस drawing को बनाने की यहाँ से 10 distance है और यहाँ से यहाँ तक के distance 80 है, यहाँ से यहाँ तक के distance हो जाएगी, इसकी radius 60 हो जाएगा 60 में से यह 10 चला जाएगा तो 20 यानि कि यह 20 हो जाएगा यह 40 और यह फिर इसकी 100 है तो यहाँ तक 60 है तो यह होगा 20 और 20 तो यह भी 20 और यह हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक 60 तो हम बनाने कुशिस करते हैं चलते हैं एनेक्स में और यहाँ से हम लेते हैं प्रोफाइल और हम 10 एम फिर यहाँ से 80 फिर उपर है हमारा 20 फिर इधा 40 आप फिर से एक बार जाहें ड्राइंग को मिला सकते हैं फिर उपर 20 ठीक है सॉरी यहाँ सब लाएं पर क्लिक कर लेंगे 20 और फिर यह 60 नीचे फिर 20 है और फिर यह 50 है यहाँ से यहाँ तक 20 है और फिर यह फाइनल 80 है यहाँ से नीचे तक 10 है और फिर हम इसे एक क्लोज स्केच बना लेंगे ओके यह हमारा फाइनल सकेच कंपलीट हो गया यह आप देखे उपर का सारे यह 10 यह 20 mm यह 20 mm और फिर फाइनली यह न coffin कंपलीट हो गया है हम सकेच यनवार्मेंट में सकेच कर लिया है अब सकेच यनवार्मेंट से एकुल होने के लिए हम क्या करेंगे कि इसको finish sketch करेंगे तो चलते हैं हम finish sketch करते हैं finish sketch अब हम revolve tool को लेंगे और सबसे पहले curve को select करेंगे और उस vector को select करेंगे जिसके along हमें इसको revolve करना है फिर specify point हम उस point को select करेंगे जिसके along हमें revolve करना है then okay यह हम देख सकते हैं हमारा object create हो गया thank you for watching फिर मिलेंगे next tutorial में till then bye and take care